स्वस्थ और सुखी रहने के लिए जरूरी है कि मा और उसका परिवार सही प्रकार से भोजन करे। खानों के तीन मुख्य समू होते हैं जिने हमें रोज खाना चाहिए। पहला समू है प्रोटीन जिसे हम निर्मार्नी खाद भी कहते हैं। ये खादिय हमारे शरीर के विकास और उसकी मरम्मत में काम आते हैं। खादियों का दूसरा समू है उर्जा देने वाला समू या कार्बो हाइडरेट। ये खादिय हमें चलने फिरने, सोचने, खेल कूद और सक्रिया रहने के लिए उर्जा या शक्ति देते हैं। अंतिम समू रक्षक खाद्य का होता है, जिसमें फल और सबसियां आते हैं. ये खाद्य हमें बीमारियों से बचाते हैं और हमारे शरीर को मजबूत और स्वस्थ बनाते हैं. इस वीडियो में हम पहले समू यानि प्रोटीन के बारे में बात करेंगे. प्रोटीन युक्त खाने हमारे शरीर को ताकत देते हैं और हमारी हड्यों, मान स्पेश्यों और दातों को स्वस्थ रखते हैं. भोजन में प्रोटीन का होना बहुत जरूरी है क्यूंकि उसी से शरीर का निर्मान होता है. प्रोटीन खाने से बच्चे के शरीर का विकास अच्छा होता है, बच्चा तंदरुस्त और हस्मुक रहता है प्रोटीन से भरपूर खानों के उधारन हैं दाले, राजमा, छोला, चना, मूफली, सोया बीन, दूद, दही, पनीर और अंडे इसके अलावा मूर्गा, मच्चली और मांस में भी प्रोटीन होता है Ee आप देख सकते हैं कि प्रोटीन तरहतरागे खानों में पाया जाता है कई शाकाहारी खाने जैसे दाल और विभिन पक्रार की फलियां प्रोटीन से भरपूर होती हैं ये सभी खाने सस्ते होते हैं और इन्हें प्रति दिन खाना चाहिए. मांसहारी खाने जैसे मचली, मुर्गा, मांस और अंडों में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है पर ये ज्यादा महेंगे होते हैं और इन्हें रोज नहीं खा सकते हैं. अंडें ज्यादा महेंगे नहीं ह और उन्हें लगभग रोज खाया जा सकता है। गर्प फती महिलाओं के लिए सही मात्रा में प्रोटीन खाना और दूद पीना बहुत महत्वपूर्ण है। प्रोटीन खाने से मा के अंदर पल रहे शिशु का विकास अच्छा होता है। शिशु के जन्द के बाद मा का शरीर जल्दी ही पहले जैसा स्वस्थ और मजबूत बन जाता है। मा के दूद में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। इसलिए यह जरूरी है कि दूद पिलाने वाली माताएं प्रोटीन युक्त भोजन परियाप्त मात्रा में खाएं। अब तो आप समझी गई होंगी कि निर्मानी खाते यानी प्रोटीन, मा, बच्चे और पूरे परिवार को ताकतवर और स्वस्थ बनाने के लिए कितने आवश्च रखें।